अगली खबर आ रहे हैं सहडोल जिले से जहां जैतपुर्थाना छेत्र की दरसिला चौकी अंतरगत खाड़ा गाउं में पूर्व अतिती सिक्षक एवं नाब बालिक छात्रा के साथ दुराचार कर हत्या के आरोपित काम मकान गुरुवार की सुब़े पुलिस के साथ राजस चौकी अंतरगत ग्राम खांडा में अवैत तरीके से कबजा करके मकान बनाया हुआ था जिसे जिला और पुलिस प्रसासन ने मिलकर गिरा दिया है आपको बता दें कि बीते 13 नवंबर को आरोपित ने एक नाबालिक छात्रा को जंगली जहरीला फल खिला कर हत्या कर फेक द चलने के बाद पुलिस ने चानबीन के दोरान आरोपि को गिरफतार किया तब पुरे मामले का खुलासा हुआ आरोपित ने हत्या करना सुईकार भी कर लिया और वे अभी जेल में हजैपुर थानाप्रभारी भानु प्रताप सिंग ने बताया कि पुलिस अधिक्छकुमार प्रती के वम जेलाप्रसासन के निर्देश पर आरोपित के मकान को ड़हाने की कारिवाही की जा रही है। कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि नमस्कार रीवा मैं हूं भानु बंडित और मैं हूं अनीता भड और हमारे आपकी शहर रीवा आप सब्सक्राइब कर दो कि आप सभी आएं वहां पर इस थांगीत में शाम का हिज़ा बने के लिए अर हम दोने स्पेशली थैंक्स बोलना चाहते है अभ्यूदे उपकार फांडिशन की तरफ से अनामी का शुकलाजी का जिन्होंने हमें विवा शहर आमन्तित किया तो सीय है कि वपकार के